Hey guys welcome back to the channel it's first try so आज हम यूज़ करेंगे एक बोतल का, जो हमारे DIY में बहुत काम आएगा और ये है हमारी वही plaster of Paris. मैं इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करती जा रही हूँ और आज मैंने सोचा कि क्यों ना मैं इसको फर्श पे ही फैला के अपना अच्छे से ही इसको लगा दूँ, जैसे कि हम आटा लगाते हैं और उसी से ही क्या है कि वो अच्छे से, फिर मैंने थोड़ा सा ऑयल भी इसमें यूज़ किया है, जिससे कि क्या है वो बिल्कुल मैश हो जाता है और हैंडी भी हो जाता है। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें एक दो और अच्छे से गूँथ लगाएँगे या लोच लगाएँगे, जिससे क्या होगा ये बिल्कुल हैंडी हो जाएगा और जैसे आप यूज़ करोगे वैसे ये यूज़ हो जाएगा। फिर मैं ले रही हूँ एक पेपर रोल का खाली रोलअप। आपने बहुत बारी देखा होगा, आप कोई भी अपना पेपर रोल लेके आते हो या टिश्यू पेपर्स लेके आते हो या टॉयलेट पेपर के साथ भी क्या है ये काफ़ी बार आ जाता है इस तरह का। ये cardboard टाइप का ही है और सिलेंड्रिकल शेप में है। मैंने क्या किया है, उसके चारों ओर अपना जो पीओपी मैंने मटेरियल रेडी किया था, मैंने उसी को ही इसके चारों ओर लपेट दिया है। मैंने अच्छे से पानी की हेल्प से इसको बिल्कुल सिलेंड्रिकल शेप दे दिया है और चारों तरफ से इसको ढक दिया है। आप फिंगर टिप की हेल्प से या पानी की हेल्प से इसको अच्छे से इक्वल कर लीजिएगा, जैसे कि मैं कर रही हूँ। मैंने अपने हाथों से फिंगर की हेल्प से इसको पानी से मैं रब करते चली जाऊँगी और हल्के हाथों से इसको पूरे के पूरे अपने जो अपना मॉडल है या जो भी आप प्रोब यूज़ कर रहे हैं आप उसके ऊपर फैला लीजिएगा। नेक्स्ट मैं इसमें दो यूज़ करने वाली हूँ क्योंकि मुझे पेयर में चाहिए, तो मैं उस दूसरे को भी ऐसे ही रेडी कर लूँगी। पहले मैंने हल्का सा इस पर वाटर ऐड किया है और उसके बाद मैंने अपना पीओपी इस पर चिपकाना स्टार्ट कर दिया है। अब मैं क्या करूँगी, अपने पानी की और अपने हाथों की हेल्प से क्या करूँगी, इसको अच्छे से मैश कर लूँगी और अच्छे से मैं इसके ऊपर स्प्रेड कर लूँगी। स्प्रेड करते करते आप देखेंगे कि ये बहुत ही आसानी से हैंडी तरीके से क्या हो जाता है, ये स्प्रेड हो जाता है। तो आओ इसमें बार बार देख रहे हो आप, ईशान भी खूब मस्ती कर रहा है बीच बीच में, बट मुझे थोड़ा सा आज धूप अच्छी है इसलिए मेरे को क्या है कि धूप में इनको सुखाने के लिए भी रखना था, इसलिए मुझे जल्दी जल्दी इसको प्रिपेयर करना है। तो अब हम क्या करेंगे, अच्छे से इसको आ, मतलब रोल अप कर लेंगे और अच्छे से इसको फैला देंगे। तो स्प्रेड होने के बाद ये अच्छे से इसके ऊपर स्प्रेड हो जाएगा और पॉपस्टिक की हेल्प से हम इसके ऊपर लाइनें बनाएंगे, जो कि एक जैसे कि ट्री होता है, ट्री का जो ट्रंक होता है ना, बार्क होती है उसकी, वुडी बार्क जो होती है, वैसी कुछ शेप ले लेगी या वैसा कुछ ये दिखेगा। लास्ट में जब हम इसको बिल्कुल अच्छे से शो करेंगे या रिजल्ट टाइम में आप देखोगे कि ये आपको एक प्लांट जैसा लाइक मतलब वैसा ही लुक आपको देगा। तो ये दोनों हमारे रेडी हो चुके हैं, हम इसको रख देते हैं धूप में सूखने के लिए। तो अब ये सूख चुके हैं और हमें चाहिए अभी वाटर कलर।
या आप कोई भी एक्रेलिक कलर वगैरह कुछ भी आप ले सकते हो जो आपके पास हो। तो अब हम क्या करेंगे, इसको थोड़ा सा कर लेंगे वाटर में ऐड और ब्रश की हेल्प से, या आपको पता ही है मैं ब्रश का यूज़ नहीं करती हूँ, मैं अपनी निंजा टेक्निक का यूज़ करती हूँ और उसी टेक्निक से देखना मैं एक सेकंड भी नहीं लगाऊँगी और इस पर कलर एकदम से फैल जाएगा। सो, हमारा फर्स्ट जो प्रोब है वो रेडी भी हो चुका है और सेकंड होने वाला है। तो देखो सेकंड भी जो है हमारा प्रोब वो भी रेडी हो चुका है। अब हम फिर से उनको धूप में रख देंगे। उससे पहले हम क्या करेंगे, ये मेरे पास एक बजाज एलईडी का मतलब कवर था, ये अपना कवर जो है वो बिल्कुल ही गत्ते टाइप का ही है, मतलब एक टाइप का ही पेपर का ही है। तो अब हम इसके जो बैनर्स हैं, जो पीछे की लाइनिंग्स है, वो सब हाइड करने के लिए, जो इसके ऊपर लिखा हो वो सब हाइड करने के लिए एक डार्क कलर का यूज़ करेंगे। मैं यहाँ पे ब्लैक कलर का यूज़ कर रही हूँ, जिससे कि क्या है जल्द से जल्द फिनिशिंग लुक आए और सब कुछ जो पीछे लिखा हो वो सब हाइड हो जाए। तो आप जब ऐसे मतलब कभी भी फ्रीली या फ्री हैंड से आप इस तरह से किसी स्पंज को लेके अगर आप क्या करोगे, ऐसे ऐसे पेंट करोगे तो आप देखेंगे कि जल्द से जल्द पेंट हो जाता है और स्प्रेडिंग में भी टाइम नहीं लगता है। अब देखिए ये है मेरे पास एक और मिठाई का खाली डब्बे का ढक्कन। अब मैं इसके पहले चारों ओर पेंट कर लूँगी और देन उसके बाद मुझे इसको भी सूखने के लिए रखना है और बीच में सूखने के बाद मैं क्या करूँगी कि इस पर येलोइश मैं कलर दूँगी, क्योंकि होली है भाई, होली है और होली में हमें क्या करना है, कलर्स को ही फैलाना है, रंगों की होली है, हमें कलर्स है वो जो स्प्रेड करने हैं। अब हम क्या करेंगे, पहले मैं ब्रश की हेल्प से कर रही थी, एज you know कि मुझे ब्रश में उतना मज़ा नहीं आता है, इसलिए मैंने फिर से अपना वो ही टेक्निक यूज़ किया है और मैंने इस पर कुछ मतलब फाइन लुक देने के लिए मैंने ग्रीन, जैसे आपको पता ही है ट्रंक पे थोड़ा बहुत ग्रीन कलर भी होता है, और फिर मैंने वही अपना स्पंज यूज़ किया और चारों तरफ कलर को फैला दिया। तो मैंने इस पर येलो कलर दिया है। ये मेरे पास मोल्डेड क्ले है जो कि मैं फ़र्स्ट टाइम यूज़ कर रही हूँ, अदरवाइज़ मैं इतने पैसे नहीं लगाती हूँ। और अब हम क्या करेंगे, इसके सुंदर सुंदर से फ्लावर्स बनाएंगे और फ्लावर्स हम कुछ इस तरह से इनके ऊपर चिपकाएंगे। आप हमेशा ये नोट करिएगा कि जो क्ले आती है, मोल्डेड क्ले आती है, वो ईज़िली चिपक जाती है कहीं पर भी। आप कुछ भी आपने फ्लावर्स की शेप देना है या लीफ की या कोई बंच या कुछ भी, अगर आपका जो भी आपने मतलब रेडी करना है आपका जो भी है, उसको आप जैसे भी शेप देने की कोशिश करोगे वो ईज़िली फिंगर टिप्स की हेल्प से ही क्या है वो हो जाता है। जैसे मैं अपनी फिंगर्स की हेल्प से ही मैंने ये फ्लावर्स की शेप दी है। अब मैंने इनकी ब्रांचेस है वो भी बना ली है। तो आप देखो दोनों तीनों चीज़ें रेडी हो गई है, सूख गई है, बट मुझे थोड़ा सा अधूरा लगा, इसलिए मैंने इस पर भी कलरिंग करने की कोशिश करी, क्योंकि होली है भाई, होली है, फिर से हम कलर स्प्रेड करेंगे। और यहाँ पे मैं दे रही हूँ पिंक कलर के फ्लावर्स, क्योंकि मैंने अपने पहले वाले दोनों प्रोब पे भी पिंक ही कलर दिया है, इसलिए मैं इनको भी पिंक कलर से फूलों से सजा दूंगी और महका दूंगी।
तो हमारे फ्लावर्स बनकर हो गए हैं रेडी। और अब इन फ्लावर्स को इन्हेंस करने के लिए हमें यहाँ पर थोड़ा सा और कलर देना है, क्योंकि होली है भाई, होली है। और ये देखिए अभी मैं इनको दूंगी एक सुंदर सी लीफ। और ये देखो आप इस तरह से फ्री हैंड जब आप पेंटिंग करोगे तो आप देख रहे हो कि तीनों ही चीज़ें रेडी हो चुकी है। आप इनको कैसे भी यूज़ कर सकते हैं। देखिए यह है फाइनल रिज़ल्ट। मैंने इसको अपने फ्रिज पे रखा है, इसमें मैंने एक मनी प्लांट लगा दिया है। और दोनों जो हमारे सिलेंड्रिकल शेप के जो हमारे cardboard थे या लगा लीजिए हमारे जो रोलअप थे, वो उनको हम क्या करेंगे एज अ स्टैंड यूज़ करेंगे। आप उनमें कोई भी मतलब अपना पेन when डाल सकते हो या अपने डेली थिंग्स जो भी आपको यूज़ में आती है वो सब आप इनमें डाल के रख सकते हो। ये बहुत ही सुंदर दिखने वाला है, ये बहुत कमाल का लगता है। ज़रूरी नहीं है कि आप इनको फ्लावर्स की ही शेप दें या फ्लावर्स ही इन पे आप ड्रॉ करें या फिर आप इन पे असेंबल करें। आप कुछ भी, आपकी वही बात है कि आप अपनी क्रिएटिविटी के अनुसार इन पे कुछ भी अकॉर्डिंग टू your creativity आप कुछ भी बनाइए। आप कोई फेशियल एक्सप्रेशन भी बना सकते हैं। आप फ्लावर्स तो मैंने बना ही दिया है, आप कोई मतलब कोई थॉट्स लिख सकते हैं, कोई कोट लिख सकते हैं, एज you wish, आपको जैसा मन हो आप वैसा बनाइए। सो गाइस, अगर आज का वीडियो आपको हेल्पफुल लगा हो, इसमें से आपको कुछ भी सीखने को मिला मिला हो तो do like, share and subscribe my channel please. It's first try.